आप सभी का चिंटू मिंटू रैंडम टॉक्स में स्वागत है। चिंटू मिंटू मैं आजकल बड़ा व्यथित हूँ, बड़ा दुखी हूँ।
क्यों मास्टर जी, आप क्यों दुखी हो? क्यों व्यथित हो आप? हाँ मास्टर जी, आपकी व्यथा और दुख का कारण तो बताओ जरा हमें।
अरे चिंटू मिंटू आजकल ये क्या हो रहा है? मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा। कभी भी बारिश हो जाती है, कभी भी तूफ़ान आ जाते हैं, कभी भी ओले गिर जाते हैं, कुछ भी कभी भी कैसे भी हो जाता है।
हाँ मास्टर जी, ये तो है, कभी भी बारिश आ जाती है। अभी बारिश आ गई, मुझे जुकाम लग गई, मुझे जुकाम लग गई, कोई भी मेरे पास नहीं आ रहा, कोई भी मेरे पास नहीं बैठ रहा आके। हाँ मास्टर जी, ये climate change की वजह से हो रहा है, climate change की वजह से एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स आ रही हैं और उस वजह से सब कुछ हो रहा है।
अच्छा चिंटू तो चलो आज climate change को अच्छे से समझा ही दो कि ये climate change क्यों हो रहा है इतना रैपिडली, इतना डिसरप्टिवली और ये सब, इस सब के पीछे का रीजन क्या है?
हाँ मास्टर जी, आज ऑल टुगेदर इस climate change के बारे में बात कर ही लेते हैं। इसकी वजह से बहुत ज़्यादा डिसरप्शन क्रिएट हो रहा है और इन फ्यूचर भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आने की संभावनाएं हैं। ऐसे में हमारे लिए बहुत ज़रूरी है इस मास्टर जी कि हम climate change को पूरी तरीके से समझ लें क्यों हो रहा है, क्या रीजन है इसके पीछे के, क्या इसके रिपरकशंस हो सकते हैं, कहाँ ये ले जा सकता है और अब तक ये कहाँ लेके आ चुका है।
बिल्कुल, तो चलो स्टार्ट करते हैं। कौन बताना चाहेगा climate change क्या है?
हाँ मास्टर जी, मैं बताता हूँ। देखो, climate change को हम यदि सिंपली समझना चाहें तो लंबे समय के दौरान किसी एरिया में वहाँ का टेम्परेचर बदल जाना, वहाँ के वेदर का बदल जाना नेचुरल फैक्टर्स की वजह से climate change बोला जाता है। लेकिन मास्टर जी, आजकल एक प्रॉब्लम हो रही है कि जब से इंडस्ट्रियलाइजेशन स्टार्ट हुआ है तब से काफ़ी सारा फॉसिल फ्यूल बर्न किया जा रहा है ह्यूमन के द्वारा, और इस फॉसिल फ्यूल के बर्न करने से काफ़ी सारी गैसेज निकल रही हैं। वो गैसेज जाके और एक तरह से अर्थ को कवर कर रही है, green house gas impact create कर रही है, उससे टेम्परेचर बढ़ रहा है। और मैं कुल मिला के बोल सकता हूँ कि climate change जो नेचुरली होता था वो इंटेंसिफाइड हो गया है इस वजह से।
अरे वाह मिंटू वाह, क्या एक्सप्लेन किया है तुमने। अब थोड़ा ये बताओ कि ग्रीन हाउस गैस इफेक्ट क्या होता है?
अरे मास्टर जी, इस मिंटू को मारो गोली, मैं बताता हूँ आपको ग्रीन हाउस गैस इफेक्ट क्या होता है। ये तो पकड़ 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 करता रहता है फालतू ही। मास्टर जी, वेरियस जो ग्रीन हाउस गैसें निकलती हैं फॉसिल फ्यूल की बर्निंग से और अदर एक्टिविटीज से, वो ग्रीन हाउस गैसें जाके कवर कर लेती है, रैप कर लेती है अर्थ को, और फिर जो सन की लाइट आ रही होती है उसको वो ट्रैप कर लेती है और हीट की ट्रैपिंग हो जाती है, हीट रुक जाती है और गर्मी बढ़ने लगती है। इसकी वजह से आइस पिघलने लगती है, आइस पिघलने से जो है वो सी की लेवल राइज होने लगती है और उसके अलावा इरोजन्स होने लगते हैं और मल्टीपल इफेक्ट होने लगते हैं और पूरा एक विशियस सर्किल बन जाता है, जिससे कि climate change और ज़्यादा इंटेंसिफाइड हो जाता है।
अरे वाह चिंटू, तुम भी कलाकार हो, क्या एक्सप्लेन किया है तुमने।
ओहो, ओहो, यार मेरा सुपरस्टार देसी कलाकार।
अबे ओए मिंटू, डिसिप्लिन में रहो। चलो तो ये तो हमने कर ली climate change की बात। अब बहुत सारे इनिशिएटिव चल रहे हैं वेरियस लेवल्स पे, वर्ल्ड लेवल्स पे भी और हर पर्टिकुलर कंट्री भी कुछ इनिशिएटिव्स लेके आ रही है जो वर्ल्ड कमिटमेंट्स को भी फुलफिल कर रहे हैं। तो वो सभी इनिशिएटिव्स चल रहे हैं जिसके थ्रू कि इस climate change को कैटर करने की कोशिश की जा रही है। लेकिन हम यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट जो अकॉर्ड रहा, Paris climate accord, Paris climate deal, उसकी बात करेंगे कि वो क्या थी।
हाँ master ji, Paris climate deal के बारे में मैं बताना चाहूँगा आपको। तो यूएनएफ ट्रिपल सी जानते हो आप? यूएनएफ ट्रिपल सी नहीं जानते हो तो आपको बता दिया जाएगा फर्दर कभी भी किसी भी लेक्चर में। तो यूएनएफ ट्रिपल सी का जो कॉप कॉप होता है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 21 हुआ पेरिस के अंदर, वहां पे पेरिस क्लाइमेट अकॉर्ड साइन किया गया। इस अकॉर्ड में ये डिसाइड किया गया कि कैसे भी करके 21वीं शताब्दी में, मतलब 2100 तक जो टेम्परेचर बढ़ रहा है ये सभी इवेंट्स की वजह से और फॉसिल फ्यूल वगैरह को बर्न करने की वजह से, ग्रीन हाउस गैसेस के रिलीज होने की वजह से जितना भी टेम्परेचर बढ़ रहा है, क्योंकि टेम्परेचर काफ़ी रैपिडली बढ़ रहा है, एवरेज टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है अर्थ का, उस टेम्परेचर को कैसे भी करके प्री इंडस्ट्रियल एरा में जो टेम्परेचर हुआ करता था उससे 1.5 डिग्री की रेंज में स्टॉप कर देना है। और यदि कंडीशन ज़्यादा खराब हो जाती है तो 2 डिग्री के अंदर तो स्टॉप कर ही देना है। थोड़ा और स्पष्ट तरीके से मैं बताना चाहूँ तो प्री इंडस्ट्रियल एरा के अंदर जो टेम्परेचर था उससे आज हमारा टेम्परेचर काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है, एवरेज टेम्परेचर जो है अर्थ का। तो ये एवरेज टेम्परेचर जो अर्थ का बढ़ रहा है इसको 21वीं शताब्दी के अंदर कैसे भी करके प्री इंडस्ट्रियल एरा के टेम्परेचर के 1.5 डिग्री इंक्रीज के साथ ही रोक देना है। सिचुएशन ज़्यादा खराब हो जाती है तो 2 डिग्री के अंदर तो रोक ही देना है। ये डिसाइड किया गया था पेरिस क्लाइमेट डील के अंदर। आपको कुछ और एडिशनल इन्फॉर्मेशन दे दूं, अब तक जो है टेम्परेचर बढ़ चुका है 0.9 डिग्री सेंटीग्रेड। तो ऐसी कंडीशन में 1.5 और 2 डिग्री सेंटीग्रेड कितना सा रह जाती है विंडो, आप समझ पा रहे हो। अब 0.6 या 2 की बात करें तो 1.1 डिग्री ही केवल विंडो रह जाती है, जो कि बहुत ही ज़्यादा छोटी विंडो है। तो अभी बहुत ज़्यादा क्रिटिकल सिचुएशन हो चुकी है।
वाह रे वाह मिंटू, क्या एक्सप्लेन किया है, तुम भी बड़े खतरनाक हो, तुम भी कलाकार हो। अब मिंटू ये भी बता दो फिर कि इसको 1.5 डिग्री सेंटीग्रेड ही क्यों डिसाइड किया गया, 2 डिग्री सेंटीग्रेड ही क्यों डिसाइड किया गया?
मास्टर जी इसके बारे में मैं बताना चाहूँगा तो जो लिमिट रखी है वो 1.5 डिग्री सेंटीग्रेड या फिर एक्सट्रीम सिचुएशंस के अंदर 2 डिग्री सेंटीग्रेड ही क्यों रखी गई है, तो उसके पीछे एक रीजन है। यहाँ पे पॉइंट आता है टिपिंग पॉइंट का। टिपिंग पॉइंट जो है एक ऐसा पॉइंट है जिसके ऊपर यदि टेम्परेचर चला जाता है तो हो सकती है बहुत ज़्यादा इसकी संभावना है कि चीज़ें इरिवर्सिबल हो जाएं और फिर चीज़ें एक ही डायरेक्शन में चली जाएं, कोशिश करने के बाद भी चीज़ों को रिवर्स ना किया जा सके। ऐसी कंडीशन के अंदर जो एटमॉस्फेयर है वो पूरा इस तरीके का हो जाएगा कि उसमें सर्वाइव करना टफ हो जाएगा और हैबिटेट जो है वो ह्यूमंस के या मोस्ट ऑफ द क्रिएचर्स के रहने लायक नहीं रह जाएगा, ये अर्थ रहने लायक नहीं रह जाएगी मोस्ट ऑफ द क्रिएचर्स के। तो पूरा ह्यूमन एग्जिस्टेंस खतरे में है, बहुत सारे जो क्रिएचर्स हैं उनका एग्जिस्टेंस खतरे में है। इस वजह से इस पॉइंट को, इस टेम्परेचर की रेंज को इस तरह से डिसाइड किया गया है कि टिपिंग पॉइंट क्रॉस ना हो।
वाह यार चिंटू, तुमने भी मस्त एक्सप्लेन कर दिया है। तो आज हमने जाना कि climate change क्या है, climate change क्यों हो रहा है और इसकी वजह से क्या प्रॉब्लम्स आ चुकी हैं। तो प्रॉब्लम जो आ चुकी हैं वो तो है कि आप देख सकते हो एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स आज हो रही हैं, फ्लड्स आ रहे हैं, नंबर ऑफ द साइक्लोन्स बढ़ चुके हैं और लाइक ओलावृष्टि हो रही है, साथ ही साथ में जो है आइस तेजी से पिघल रही है और सी की लेवल बढ़ रही है। तो ये सभी प्रॉब्लम्स तो हम आज प्रेजेंट में ही फेस करने लगे हैं और इन फ्यूचर जो है टिपिंग पॉइंट वाला पॉइंट आपको बता दिया गया है और इरिवर्सिबल हो सकती हैं चीज़ें, उसके बारे में भी आपको बता दिया गया है। तो ऐसी कंडीशंस के अंदर ये जो climate change है बहुत ही सीरियस एक इशू है। तो climate change को रोकने के लिए गवर्नमेंट्स कलेक्टिवली काफ़ी सारी कमिटमेंट्स कर रही हैं और काफ़ी सारी एग्रीमेंट्स वगैरह किए जा रहे हैं, लेकिन एज ए इंडिविजुअल हमें भी ये समझना होगा कि यदि हमें फ्यूचर जनरेशन को एक हैबिटेट प्रोवाइड करवाना है, फ्यूचर जनरेशन को एक अच्छा एटमॉस्फेयर देना है, तो हमें भी एफर्ट्स करने होंगे। हमारे सिंपल छोटे छोटे एफर्ट्स भी जुड़ के एक बड़ा एफर्ट्स बनेंगे और इस तरह से हम climate change को रोक पाएंगे, टेम्परेचर को बढ़ने से रोक पाएंगे, एक अच्छा हैबिटेट दे पाएंगे, अच्छा एटमॉस्फेयर दे पाएंगे आने वाली जनरेशन को। इसके लिए हमें भी अपनी तरफ से कोशिश करनी है कि फॉसिल फ्यूल से हम जितना दूर हो सके उतना अच्छा है, जितने अल्टरनेटिव्स हम लेके आ सके उतना अच्छा है। इसी के साथ आज की रैंडम टॉक को हम समाप्त करते हैं। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे, वीडियो को जितना हो सके शेयर करें, लाइक करें। हमको सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।